टीवी वन के निहाई दिल्चेस्ट ड्रॉमो और इंटर्चेन्मेंट से भरपूर शोस किसी भी वक्त देखने के लिए हमारी वेबसाइट विजिट करें या हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आईकॉन पर क्लिक करें अपर क्रें तुम थीको निए वहाँ वो ओबना यार फोन नी अटा रहे हैं तौनों नी अठा रहे पॉन है को अच्छों मुझे तो समझ देना थी किसे निहीं चलालाओ पता नि कब से मारा पीछा कर रहा था जमी अब मुझे बहुत नंचिन्सव हो गए मुझे लग़ रहे हो भाजी तो बाहीँ स वृह मार देगा वॊ पकर डेगा मुझे वबहुत नेग कर देगा सौचरी हो भाइव बहुत नेग कर सकता है कुछ भी को सकते हो पीं सनक्राजी ओ सकता हॉ मुझे मरने से डढ़नी लगता, तुम क्यों ड़र रहे हो? क्यों जजबाती हो रही हो यार, अभी फारिंग होई है, पिर जान का खत्रा है? प्लीज मुझे मेरा काम करने तो चुप रहा हूं, प्लीज! प्लीज मुझे तो लग रहे है कि टी-म को बाजी सवेरा को समार यार कर रहा हूं ना कोचिछ, फोन कर रहा हूं, प्लीज यार अभी छुप कर जो रखी, प्लीज! फोन उठाये हैं, यार? बैट जो प्लीज अभी बैट जो लड़कियों, आइस्ट्रिंग के बाद तुमारा जो भी तिल चाहे, बता देना, आज हमारा मूड बहुत अच्छा है, जो तुम लोग को होगे, बिलकुल वैसे ही होगा, जी, नहीं, बहुत शुक्रिया, अरे तकल्लव के ऐसा, बैए हम जानते हैं, कि तुम लड़कियों आइस्ट्रिंग के बाद पीजा होगे, क्या ख्याला आपका, नहीं जी, बहुत शुक्रिया, अच्छा, जाब, सामने देखो, सुनार की दुकान, अम्मी के पैसे ले आती, तो गोल की चेह नहीं ले ले लेती, हाई लाँ, चलो देखी लेती, रोज रोज थोड़ी आना होता है, पै इसमें इतना परेशान होने वाली कौन सी बात है, पै हम है ना, हम लेके चलते हैं आपको सुनार की दुकान पर, पै जो आपका दिल चाहे, खरीद लीचे का, अरे नहीं, अल्ला, मैं तो यूही कह रही थी, अब म बाते कर नहीं है आपना से, पै क्यो नाराज होंगी भाभी साइबा, हम आपके वालते मौतरम से इजासत लेके आए, अब भाभी साइबा की फिकर मत के, हमारी गरांटी है, बिल्कुल नाराज नहीं होंगी, चलिए, अब आपको सुनार की दुकान पर लेके चलते है, आज हिजाब का जोट नहीं चाहे है, ओर इडली जीगा, हिजाब, तुम यही बैठो, बैठो ना, चलिए, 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 अचलिए, अचलिए, अरे, संभल के, माफ़ चाकर, बस अचानक हो गया, अरे, ये ये जोडा कितना कुपसूरत है, इसका दुबट्टा भी क अरे, ये जोडा कितना कुपसूरत है, लेकिन काफी महंगा होगा ना, अरे, कैसी बाता कर रही है, अरे, महंगा हुआ तो क्या हुआ, हम है ना, हम आपके लिए खरीदेंगे, और वैसे भी महंगी चीज़े जो है, वह भी तो खरीदने करी हो जाए, अरे, वह वह वाला भी अरे, चलिए, हम आपके लिए खरीद के राते हैं, जी ठीक है, ऐसा कीजिएगा, और भी कुछ पसंद आए तो आप ले लीजिएगा, आप तके रेना कीजिए, आप चलिए, हम आते हैं, जी अरे, जल्दी कीजिए, वह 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 आते हैं, और आपके बस कोई महणा जोड़ा है ना तो उनिपाइए, ये पकड़िये बना ये गिर जाएगा, ये ये पकड़िये ब्लच शुझाएगा, नहीं प्रज़ाद के रम in और दो फिर पाड जब तक यह वाकिया रुपोर्टी होगा पुलिस कोई मदद नहीं करेगी हमारी पुलीस से पहले क्या मदद की आपकी क्या मिल गया वहां से यह तेरी अल्मारी में रखा था वहां जो कोई भी था बड़ी उजलत में भागा पोठी के गेट पर ताला नहीं था कोई कनेक्शन मिला कोई चमान मिला है वहां से पुलिस वरे ले गए है देखो अब क्या कहते है जाने देट पुड़ी तेर अकेली रहेगी तो ठीक हो जाएगी पता क्या सोच रही है इक्राम आपकी ताक में है इसी चहर में हाँ और से पता लग गया होगा क्या हम का है आज राथ वह यहां पहुंचा ही पहुंचा यह इतना बेवकूफ नहीं है वह आप लोगों का बाहर निकलने का वेट करेगा हम लोग अजीव सी सिचुवेशन में नहीं फसके हमारा मकसद तो हर्गिस यह नहीं था हमारा मकसद यह लोगों को रेस्क्यू करना था और यह आफटर शॉक्स था हैं इन से क्या गबराना देख लो मेरे खाल में तो तो मैं पुलिस को इनफॉर्म करना जोई है हम पुलीस में उनका को इनफॉर्मर है इस तरह आप घर का खाली हो जाना सब कुछ गाइब हो जाना इसी तरह इसारा करता है हम वह अपना कोई काम आदा नहीं छोड़ता बहुत अच्छे तरीके जानती हुसे आप लोग अपनी तैयारी मुकमल कर लीचे दो जुम्ह छोड़ कर तीसरा जुम्ह कैसा रहगा नजमा बेगम देखना जरा क्या तारीख बन रही है नजमा बेगम आप से मुखातिब हूँ मैं जरा सबजी का वी सबजी को छोड़ो इससे आम बात और क्या हो सकती है रात का खाना अरे बादी यह आट के खाने किया प्रिकर मत कीजी रात का खाना जो है वो बहर से आ जाएगा अब इसी बस आब इस बात को निप्टा के देखें फिर देखें यहां पे खानों की कैसे रेल पे लोती है अरे उड़ जो हम क्या वैसे बई जाओ झाल झाल जमी मुझे गाओ जाना है जलेंगे एक दफ़ा पॉलीस रिपोर्ट हो जाए ग्राम पक्राजाए तो जलेंगे ग्राम नहीं पक्राजाएगा अभी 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 हमें मार देगा वहाँ मुझे मरने से पहले एक दफ़ाओ जाना है जाना है जाचा मजीदे मनाया है प्यारा है ना? महाँ प्यारा है पता है जमी मैं अकसर सोचती हूँ कि अपबा ये अपने हाथ के गड़े वे बेजान गुगुगूरों का इतना खयाल करते थे जमी मैं तो फिर उनकी रखी थी उनके सामने चलती फिरती बाते करती पता है वो अबबा कहता था मैं मुझे के बहुत प्यार करता है ये खयाल तो सोचा होगा के रखी कहा है कभी पता ही नहीं किया अभी तो वापस नहीं गया अम्मा के पास रखी इंसान के कुछ रवईयों की कुई जिस्टिफिकेशन नहीं होता है होगे कुछ पी मजबूरी होगी तो हाँ ठीक है रहे हो खेर तुम्हे हो रखी रही नहीं तो मैं एक और है तूं जिसने अपनी जिंदगी में बहुत कुछ देख लिए पात पूछो ऊढम आए कुछ निविए को ने ने कुछ नियुक नियुक नि . भेक रखी ? लिषpinोस थे नहीं है क्राम ? हाँ oh my god यह गेड़ पाला जो कहले पे ने फोन से किनेक्टिड है यह इध़ फिर रहा है? हाँ अब यह प्लीस को फूरत हलो, जी जी मैं जम्शेड बात कर रहा हूं जी जी बिल्कुल बिल्कुल अब एक्राम को देखा है भी हमने अपने गेड़ बात जी जी अभी बिल्कुल अभी ठीके मैं मैं बेट कर रहा हूँ, कितनी तेर में से? ठीके मैं मैं नसर अखता हूँ ठीके फ्लीज जल्दी कीज़े हाँ प्रेट से जमानमिले से सील कर दो और भेज़ो फोर्स एक्राम अगर अगर अपनी मर्जी कर रहा है तो भुकते हैं मैं एक हद तक ही इसकी मदद कर सकता हूँ ओके हलो हाँ, स्टांट को कंट्रोल करें बात मेरे अखतियार से बाहर निकल चुकी है पामला पेगड़ गया है हाँ अशी मेरी बेटी तुम कहां चली गई तुम तो कह रही थी सेलीं के साथ तुमाही जा रही है तुम कहां चली गई तुम पता है जुलफी तुमें ढूटता रहता लेकर तुम मिलती नहीं हो ऐसा रखता है जुसे पता नहीं जमीन खागए असमान में कर गया तुम अचली अशी मेरी बेटी तुम अचली अचली अमी अलमारी में अचलो मुझे दे दे ना मैं रखताँ की संभाल के हमारे घर कौन आता है अमी फिर भी कल आपके अकाउंट में पचास हजार जमा करवा दिये जाएंगे और साथ दिन के अंदर कागजाद भी भीज दूँगी तुम्हारी आंकों में जन्नत दिखी थी मुझे मिरान लेकिन तुमने मेरे सिंदगी जहन नम बना दी काश के तुम मर जाते अगर ऐसा है यह तुम्हारो खोले यह लो मारो मार डाला मुझे मैंने तुम्हें एक पहार समझा था मिरान मगर तुम तु बहुत कम जोर निकले इतनी नफरत के मुझे मार दिया बहुत नफरत करती हूं मैं तुमसे देखिए हर जाई जमाता इत्वार रात आट बजे आउ पसी रिष्टो ही प्यारी का तेरा रस्ता ताके है चंग सपने आउ नीदों से यारी कर ले असलाम लेकुम अम्मी वालेकुम सलाम बही मुबारिको नजमा कागस जमा हो गया है अब सात्में दिन जाके पासपोर्ट ले आना शुकर है अब तुम्हारा बड़ा शुक्रिया वरना ये काम कभी ना होता भई नसीम ने तो ऐसे फरफर अंग्रेजी बोली अगर उर्दू भी बोलती तो काम चल जाता आँटी साथ दिन रह गए ना हाँ भई साथ दिन जाके पासपोर्ट ले आना अच्छा तुम बैठो तो सही मैं खाना लेके आती हूँ बड़े मजे की कचनार बनाए नहीं भी किसी के हाथ भी जवा देना सुबह से निकली मियू बहुत देर होगे घर जाके भी देखना है अच्छा खुदा आफिस और बहुत महरबानी खुदा आफिस नसीम सच सच बताओ क्या होने जा रहा है साथ दिन में साथ दिन में क्या हो सकता है ममी होने को तो बहुत कुछ हो सकता है साथ दिन में साथ दिन में तो काइनात भी बन सकती है बताओ साथ दिन में सिफ मेरा पासपोर्ट बनेगा ममी और कुछ नहीं होगा. देखो, Naseem, मा हूँ मैं तुम्हारी. जो कुछ भी है मुझे पता होना चाहिए. पता होगा तो मैं तुम्हारी मदद कर सकूंगी ना? बस, Ami, थोड़ा से इंतजार. सब बता दूंगी आपको. अच्छा हाँ, कल मेरे साथ नादरा की दफतर चलेंगी. बहुत जरूरी काम है, Ami. क्यों? क्या करने? बस, आपको चलना होगा. वहाँ सब बता दूंगी. Naseem. Ami. अब कुछ खाने को देंगी? उसको तो कछनार पूछ नी थी. मुझे खाने को देंगी. बहुत भूख लगी है. ला रही हूँ. लेकिन देख लो. Ami. क्या मतलब उसने कह दिया और तुम आ गए? और क्या गरता? बेनकाब करो उस बड़े साब को. मैं तो कहती हूँ, खाली जुल्फी बे नकाब हो जाएना तो काफी है. सुमल, तुझे नहीं पता जुल्फी, डॉक्टर, नजामी ये सब… ये पिठ्धूं है, ये उकात नहीं है इनकी कोई असल आदमी वो बड़ा आदमी है. पता है. कोई बी जंग सिर्फ जजबे से नहीं जीती जाती, स्ट्राटीजी भी चाहिए होती है. अज गाड़ी के आगे गोड़ा जोतने की बजाए, पहले ही नहीं किसी महफूस मौकान तक पहुचाओ. रैकेट का क्या है या, उसका तो पता चली जाएगा. चल चुका है पता, सारा कुछ पता लग गया है, अब उनको खतम भी करना है ना, अन्जाम पे पचाना है कि नहीं, वो ठ्थानेदार बिल्कुल सही कह रहा है, मीडिया को सारा कुछ पता दो. वो लोग पूरी पुलीस को खरीच सकते हैं, तो क्या मीडिया को नहीं खरीच सकते हैं? इसका मतलब यह है कि यह बात तो यहां आके सिमट गई, कि जो लोग यह कारोबार करते हैं, वो जाने पहचाने नामालूम अफराद हैं. मजाहे तो ऐसा ही लगता है, और इसे बहुत सारे कैफिज अरड़ी पेंडी लिए. तो मैं यह सोच रहू हूँ, बाजी सवेरा इतना ही बहुत था कि हम लोग वहांसे बच के बहार निकला है, जिन्दा निकला है और कोठी बंद होगी. क्या फाइदा? वह एक ही कोठी थी पुरे शेयर में. अगर आपको लगे कि आपका माजी एक बहानत याद है, जो आपके हाल और आपके मस्तक्मिल को खा जाएगा, इसका बहुत आसान सा हल है. अपने माजी के भूत को डब्बे में बंद करके रखती जी. तब तक जब तक आप इतने मजबूत ना हो जाएं कि अल्मारी में छुपा भूत और बेट के नीचे बैठा चलावा आपको डिराने में नाकाम ना हो जाए. और जब आप इतने मजबूत हो जाएं तो फिर अपने माजी पर नज़र डालें. और सोचें, सोचें के कहा कमी रह गई? ऐसी कमी जो आप नहीं चाहते कि किसी और की जिंदगी में आए. अपनी महरूमियों का बदला ऐसे लीजिए, कि किसी और की जिंदगी में वो महरूमिया आने ही ना दी जाएं. शुक्रिया. कुम, कैसा लगा मेना ब्लॉग? बहुत अच्छा है. क्या सोचिए? नहीं, बस चुमी, मैं.. मैंने सूच लिया है. मैंने भार नहीं माननी. लोग ने हमारी जिंदगें खराब कर दी. और मैं हार नहीं मानूगी. किसना का हार मानूँ? आन जांक के तरीके मुख्रिफ होते हैं? हम.. चीक कह रहा हूँ. जिमी, एक बात तो बताओ. यार अगर अगर मैं इस तरह केमरा रखके जैसे तुम वीडियो बनाते हो, अगर मैं वीडियो बनाओंगी तो लोग देखेंगे? अफकोर्स देखेंगे, क्यों नहीं देखेंगे? जिमी, मैं वीडियो बनाने इस तरह अपनी कहानी लोगों तक पहचाना चाहती हूं और सुनाना चाहती हूं इसकी एक डीटेल, एक शक्स का नाम, एक तफसील पतानी है मुझे. चाह, तो तुम अपनी कहानी सुनाना चाहती है। हम.. वेकी, बस.. अपस एक महीना बेट कर से लोगों, इसके बाद जो करना हो और लेना अपना जो पर एक महीना लेना जाओ अब तुम्हें भी मेरी इक बात माननी होगी यहीं मुझे गाउन ले जो मुझे गाउन जाना एँ वह भी तो भी नहीं कर सकते ना नहीं जा सकते रखी जिमी यार कुछ चीजने छोड़ दो मुझ पर बस कुछ वक्त के लिए प्लीस ठ्रस्ट में प्लीस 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 हम् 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 यह ठीक है हम् दिखाव अपनी जो वीडियो बनाई है भी आप बलकुल आप अम्मी अम्मी पास्पोर्ट बन गया मिल गया पैसे भी चले कर तुम्हें तुम्हे पता है ना तुम्हे अबूने दौत बात की तो तारीख रखी भी है क्या कर रही है तुम्मी बताओ मुझे बताओंगी सब बताओंगी अम्मी भला आपने अबू के इत्ती सक्तियों के बावजूद मुझे पर इतमाद किया कैसे नी बताओंगी हाँ तो बताओ चूडिया का है अलमारी में पासपोर्ट अम्मी मैं दुबई जाना चाहती हूँ यहाँ हाँ अमी दुबई इत्ते दिन हो गया है गवराट हो रही है मुझे सांस बंद हो रही है मेरी यह किस तरह की इजादी है बंद हो के बैठके हम चूवे की तरह कराम मायूस हो के कहीं चला जरूर गया लेकिन आप लोग महफूज नहीं मैं सोच रहा हूँ आप लोगों को कहीं बाहर बिजवा दो मैं नहीं जारी कहीं मैंने सिर्फ ने गाउं जाना है और मैं क्या करूंगी बार जाके बाही कोई मुनासिब से नोकरी की जा सकती है तो नोकरी बाहर जाके करनी वो यही कर ले क्या फरक पड़ता है तुम क्या कर रहोगी गाउं जाके? मुझ से बद पूछो, हर बात के जवाब जबानी नहीं बताया जाता पता है मुझे टी-म ने कहा था कि हम मैं किसी शेल्टर में भी काम कर सकती है हाँ, बल्कुल, जैसे आप मुनासिब समझे तुम चाहमें कह जा रहे हो इतने तन से तुम शेल्टर नहीं गए तुम क्या काम कह रहे हो हाँ हाँ जा रहूं टी-म का वेट कर रहा है आज ही जाना है तुमने, जबके मैंने तुम्हे तुम्हें गाउं ले जाओ, बतादो मुझे ले जा सकते हो, वरना दस पसे जाती है मैं खुछ चली जाओ गाउं वही हैं जेतने साल पहले था, दस साल बाद भी जाओगी तो वही रहेगा भागनी जाएगा पाजी सवेरा ये बहस ही करता रहेगा मुझ से आज मुझे गाउं जाना है बस मुझे बताल भी जारहे हूं कि निचारी है ये हलाद देखो तुम बच्छों तुम बच्पन से ऐसे ही करती हो हमेशा घलत बात पर जित करती है तुम्ही नहीं नाइम शेर्वानी तो निफस यए कृक्ट केले जाते हैं अमी मैं बनी क्रिके खिलिये अगर आप केंगी तो मैं नहीं हो नहीं दो तपी किन अम्यैक बता है अगर मैं क्रिकेट नहीं खेलोंगी ना तो मैं मार जाउंगी मरे तुम्हारे दुश्मत बताओ कब जाना अमी मुझे पता धम्याब मान जाएंगी वो लोग अब मुतमहिन है बस इतना ही कर सकते थी काम करने वारे लोग कितनी देर पीछे फिर सकते हैं असम के साथ साथ रहा उनको तसली देते रहो ऐसे लोग जदी ठक के बैठ जाते हैं वैसे मने अच्छा किया कि एकराम को गाउं भेज़ दिया बात उसकी भी खलत नहीं थी अगर वो लड़कियां बोल पड़ती हैं तो मौामला उचल जाता समझदा लड़की हैं इसलिए चपकर के बैठ गई लेकर वो लड़की आपका बड़ा नाम ले ले थी जिसे जखमी किया था एकराम ने जानती है क्या आपको वो मुझे कौन नहीं जानता ऐसी जवाँ पे आना जाना लगा रहता मेरा लेकर उसकी बातों से लग रहता क्यों और भी बहुत कुछ जानती है जानती भी है तो कोई बात महीं उस वक्त तक चुप रहो जब तक वो बोल नहीं पड़ती है अगर बोलेगी तो मारती जाएगी ऐसे अगली कंसाइनमेंट आने में पी चन्द दिन पाकी है अब कोठी को रंग रोगनी करवाना है और सेटिंग भी बदन ली है ऐसे वो गहर बड़ा मनूस था यह फाम मुस बहुत अच्छा है क्यों जी खबरदार जो ऐसी बात की तो ये मेरा घर है सोई सर जो किसे दिन रूप्स करेंगा काईडी शब्लेट 50,000 रुपीस पर इनिसल रेंट और रिजिस्ट्रेशन एंड गिवेल एकांट में अब ये टिकेट और वीजा भेज़ें के में उसके बात सिर्फ यहां से निकलना होगा पहु तो पहर उस तिन मैं किसी बहाने से तुम्हारे अभू को शहर से बाहर भेज दूँगे अभू चले जाएंगे यह तुम मुझ पर छोड़ बहु मैं पात ही कुछ ऐसी करूँगी क्या बात करेगी याठ इसको रहने दो पिये बताओ तुम्हा पर रहोगी कहा उसकी फिकर नी करें यह तो अच्छा हो गया लेकिन अम्मी सोच रहे थी मेरे जाने के बाद अभू बहुत भड़ा हंगामा करेंगे बची तो कुछ पता ही नहीं मैं तो साफ साफ कह दूगी और जितनी सक्ती इसवत हम पर है इससे जादा क्या होगी क्या कर लेंगे सांस कोड़तेंगे नईम शिर्वानी वो तो पका पका हंगामा करेंगे अरे उसे तुम जाने दो मारने वाले से बचाने वाला बड़ा तुम बस अपनी तयारी रखो बेलकि मैं किसी से कहके तुमारे लिए एक फोन मंगा देती हूँ वहाँ जा कि उसमें डाल ले ना अपने ले भी मंगाईएगा क्यों आपके पास भी तो नहीं है तेको जारा सोचा ही नहीं पौन फिर करती किस पे अमी अपना ख्यार लिखे लिए अपना ख्यार लिखे लास कैसी बाते कजे फजूल के जिद छोड़ देती है तो अच्छा होता क्यों छोड़ देती मुझे अपने घर जाना था पता करना रहा अधी जो तुमें लग रहा है यह जो भी कहानी है यह तुमें लगता अपनी सिंपल इतनी नजर आ रही है कितनी को मुश्किल हो सकती है तन्वीर से क्यों ही तुम्हारी शादी है जब कि तुम तुम्हारी शादी है जब कि तुम तो बहुत छोटी थी शाइ पैसों के लिए यकीनन पैसों के लिए हाँ तो क्या है वहाँ जा कि पूछना चाहती हूं सवाल करना चाहती हूं कि क्यों की ऐसा सवालों से बहुत तकलीफ होती है रखी समझो इस बात को ऐसी बात नहीं है जमीर वो तकलीफ जिसे उमर भर की तकलीफ को चैन आ जाए एक दफ़ा पैदाश कर लेनी चाहिए मुझे भी अपने साथ साथ कांटो मेगा सीट रियो वो क्या है जहां है साथ है अब एक ही जगा रहते थे ना हम साथ ही जाएंगे गाउं इस गूगल मैपे ऐसा लगते है हमारे चक का नक्षा ही नहीं रहा तुम कोई वागी पिछल पहरी करना है मार खाओगे तुम वो देखो वो सामने जो पोल है बहा से नीचे जो सड़क जारी है हाँ हाँ नजर आ रहा है मुझे भी जा रहा हूं मुझे तो ज़रा अच्छा नहीं लग रहा कि वो खरीदे जा रहा है और हम है कि बैठे हैं ताक में बात तो ठीक है तुमारी लिए किन उनके बास तो अल्ला का दिया सब कुछ है हम उनके आदे होगे भी खाजी साब कुछ तो लेना देना करना ही पड़ता है ना वैसे एक छोटी सी लिस्पन आई थी मैंने अगर आप थोड़ी सी तक्लीफ कर लें तो गिरिस्मो रिवाज की बात करो तो तुम को क्या कहरी हो मैं सोची थी अगर आप वैसलाबाद तक चले जाते वह सामान सस्ता मिल जाता जाए इसका तॉलियां कंबल चादरें वगएरा अर वैसलाबाद है कितनी दूर? वोटर वैसे हो हाँ हाँ तो ले आओ फिर में लिस्ट हाँ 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 कर दो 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 यह थो भो sich यह थो जारी था यहां पर दो के थैये था व्यक्त सक्वाब लोयी थे उए थे रहा का दो सी रहे था बोड़ाम उप्यशन प्वॉ रेवल हम निकाल धोragen था था दो कि पेठी खराब जाबगा तुम रुको मैं किसी सब पूछ कियाता हूँ बाबा, बाबा, मजीद, बाबा जी पुतर बाबा, मजीद, कुमार यहां पे रहता था वो बनाता था असकी मिट्टी के बरतन, गुगुगोडे, ठूटियां, चिल्मे, और रोगनी हांडियां वगएरा वो सब बनाता था वो नहीं पुतर, अब ऐसी चीज़े नहीं बन दी यहां अब तो यह यह सांचे बनते हैं, यह मट्टी के बरतन और बेग में आती हैं और वो मट्टी के बनी टेलियां यह गुल्दान अपने साह ले जाती हैं अब मुझे लगता है को वो घर जाकर नहीं इन में बलब लगाती हैं अच्छा तो तो मैं तो पूछ थी कि आप मजीद कुमाहर को जानते हैं नहीं पुतर मैं नहीं अजानता है यहां पे न्याने आया हूं जजमान से यही छे मेने पेले पूछ पताचा Mouse हाँ कुछ पता है? यह नहा है यहाँ पर तो इसको तो नहीं पता कुछ भी मैंने पूछे हाँ मैंने भी जिसे पूछा है वो नहीं कुछ नहीं पता है पुतर अगर आपको किसी का पता करना है ना तो यह नहीर वरी पुलिक पाज जो फार्म होसा ना वहां का जो चोकीदार है, वह यही का रहने वाला है, वह बता देगा आपको. शुक्रिया, हाँ. आप वहाँ चले जाएं, को नेरवले पुल के पाज वाज फार्म होसा है लाँ चलेजेगा, वहाँ चले जाएंगा, सब पता चलेगा. शुक्रिया. जम्मी मुझे ये हैरत हो रही है कि हमारा गाउँ आखिर गया कहा पे इतने घर घरोंदे थे खेद थे जानवर थे अबादी का सलाब खा गया हमारे गाउँ को जहां देखो कंक्रीट ही कंक्रीट चलो बेठो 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 द्वाई नहीं जाएगा एक भी अदर मुझे अपनी पूरी टास्क परस अलर्ट चाहिए नहीं एरपोर्ट पर अगर कोई पहुँचा तो सीन क्रियेट होगा जो कुछ करना है उससे पहले करना हाँ मुझे अपनी अकाउंट स्टेट्मेंट चाहिए पूरी, सिंद अन्स्टम्ट, अक्या? राइ तेरा रस्ता ताके है चन सपने आओ नीदों से यारी कर ले हाँ करें